हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic B A B S C third year real analysis Riemann integral. जी हाँ, riemann integral का हम इंट्रोडक्शन पार्ट कर रहे थे, तो आज बात करते हैं थ्योरम्स की। तो फर्स्ट थ्योरम हमारे पास क्या है, देखते हैं उसको चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल के साथ। चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट थ्योरम हमारे पास है, if f is a bounded function on close interval a b. ठीक है जी, एफ कैसा है, बाउंडेड है। बाउंडेड है तो यहां से मैं क्लियर हो गया कि उसके पास बाउंड तो मिलेंगे, हाँ जी। And P dash is a refinement of partition P. जो पी डैश है वो पार्टीशन पी की रिफाइनमेंट है। हमने रिफाइनमेंट क्या ली थी, हमने पी वन पी टू लिया था कि पी वन पार्टीशन है और पी टू उसकी रिफाइनमेंट है। तो यहाँ पे बच्चों क्या जस्ट एक सिंबल, एक नोटेशन है, ठीक है, वो यहाँ पे कुछ भी दे सकता है, वो पी डैश दे सकता है, पी डबल डैश दे सक-, दे सकता हो, राइट, उसकी आप चॉइस है। पी थ्री दे सकता है, पी फोर दे सकता है, इससे कंफ्यूज नहीं होना। मेन चीज़ आपको क्या करना है, जो कॉन्सेप्ट है उस कॉन्सेप्ट को पकड़ना है, ठीक है। क्या करना, उस कॉन्सेप्ट को पकड़ना है ताकि आपके पास सिंबल कोई भी आ जाए, आप उसको सोल्व कर सको, आप उस सिंबल को देख के पजल ना हो, राइट। तो देखो, देखते हैं, if f is bounded function on close interval a b and p dash is a refinement of a partition P of close interval a b, then first part हमारे पास है lower sum f P dash greater than is equal to lower sum F P, और सेकंड पार्ट है upper sum F P dash less than is equal to upper sum F P. ठीक है जी, यानी रिफाइनमेंट का upper sum less than is equal to होता है पार्टीशन के अपर सम से, और रिफाइनमेंट का lower sum greater than is equal to होता है लोअर सम ऑफ पार्टीशन। ठीक है जी, तो इसको चीज को प्रूव करते हैं, फर्स्ट पार्ट को प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करते हैं, जो इन्होंने गी-, दे रखा है हम पहले उसकी बात कर लेते हैं। ठीक है जी, f is bounded function on close interval a b and p dash is a refinement of partition P. Let P dash is a refinement of partition P. P partition है तो इसको पार्टीशन कर देता हूं, x naught, x one, x two and so on, x r minus one and x n is equal to b. किसके पार्टीशन ये, of close interval a b. ठीक है जी, पी डैश एक रिफाइनमेंट है इसकी, ठीक है, और पी क्या पार्टीशन है इस क्लोज इंटरवल ए बी की, एंड सच दैट आपको मैंने बताया जो रिफाइनमेंट होती है वो क्या होती है प्यारे बच्चों, सुपरसेट होती है, हमने इस प्रकार से लिया था। ठीक है, पी टू रिफाइनमेंट थी, रिफाइनमेंट क्या थी, सुपरसेट थी, किसका, पी वन का। तो सुपरसेट है, इट मीन्स इसके पास इसके सारे पॉइंट्स तो होंगे ही होंगे। ठीक है, पी टू के पास इसके सारे पॉइंट्स तो होंगे ही होंगे, बट इसके पास एटलीस्ट एक पॉइंट एक्स्ट्रा जरूर मिलेगा। ठीक है जी, एटलीस्ट एक पॉइंट एक्स्ट्रा जरूर मिलेगा, मैंने ये कहा है, कम से कम एक, एक से ज़्यादा ही मिल सकते हैं, राइट। हम यहाँ पे बात करते हैं कि मान लेते हैं कि पी डैश के पास एक पॉइंट ज़्यादा है, ठीक है, and such that P dash has just one point, मान लेते हैं कि अल्फा से more, just P dash has just one point alpha more than P, ठीक है जी। सच दैट किस प्रकार से ही कि जो मेरे पास एक्स आर माइनस वन है, ठीक है, X R minus one less than alpha less than X R, जो मेरे पास अल्फा पॉइंट है, ठीक है, इस पी डैश पार्टीशन के अंदर वो यहाँ पे लाई करता है इंटरवल एक्स आर माइनस वन और एक्स आर के बीच में, ठीक है जी, ओके, यहाँ पे लाई करता है। इट मीन्स हम इसको कुछ ऐसे बना सकते हैं, रिप्रेजेंट करना चाहें तो हम इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं ना। ये मेरे पास क्या है, ए एक्स नोट, ये x one, x two and so on. यहाँ पे मेरे पास एक्स आर माइनस वन, यहाँ पे मान लेता हूँ मैं मेरे पास एक्स आर है और इसके बीच में ये पॉइंट है कहीं पे, ये पॉइंट हमारे पास क्या है, अल्फा पॉइंट, ठीक है। आपके बुक के अंदर पॉइंट एक्स आई दिया हो नोटेशन, उसके नोटेशन ये दी हुई है, ठीक है। आप कोई भी नोटेशन यूज कर सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेन चीज़ आपका कॉन्सेप्ट है, ठीक है। मेरे को अल्फा आसान लगता है तो मैं अल्फा यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है जी। तो x naught, x one, x two, x R minus one, x R and so on, यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, x n is equal to B. जो हमारे पास इंफॉर्मेशन थी वो हमने एक्सट्रैक्ट कर ली। अब ए भी, अभी एक इंफॉर्मेशन और रहती है, कौन सी, एफ इज बाउंडेड फंक्शन, तो हम बाउंडेड भी लेंगे, ठीक है जी। तो जो हमने लिया पी लिया और पी डैश लिया, रिफाइनमेंट ली, ठीक है, वहाँ से हमारे पास जस्ट इतनी इंफॉर्मेशन निकल के आ गई, ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया, ओके। अब जो हमारा काम होगा वो काम इस इंटरवल के ऊपर होगा, ठीक है। जो हमारा इंटरवल है एक्स आर माइनस वन से एक्स आर, यहाँ पे हमारा काम होगा, ठीक है। तो यहाँ से अब शुरुआत करते हैं अपने फर्स्ट पार्ट की। ये चीज़ दोनों पार्ट के अंदर कॉमन आएगी, इसलिए मैंने इसको अलग से लिख दिया, राइट। तो फर्स्ट पार्ट हमारे पास क्या है, L F P dash greater than is equal to L F P. इन्होंने दे रखा है F is a bounded function, bounded function होगा तो हमारे पास यहाँ से ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड मिलेंगे और लीस्ट अपर बाउंड मिलेंगे, ठीक है जी। तो let M R dash, M R double dash and M R be the greatest lower bound of M R dash, M R double dash and M R be the greatest lower bound. किसके ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड? जो इंटरवल हमारे पास ये बनेगा एक्स आर माइनस वन से अल्फा तक, ठीक है जी, एक्स आर माइनस वन से अल्फा तक, और दूसरा इंटरवल अल्फा से एक्स आर तक, ठीक है जी। एंड जो तीसरा इंटरवल है मेरे पास एक्स आर माइनस वन से एक्स आर तक, रिस्पेक्टिवली, ठीक है। इतना काम हमारे पास हो गया। ओके जी, कि एम आर डैश किसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है, इस इंटरवल का, एक्स आर माइनस वन से एक्स आर तक का, ठीक है। देखो इसका, ये हमारे पास इतना इंटरवल है, इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड मेरे पास क्या है, एम आर डैश, ठीक है। फिर मेरे पास यहाँ से लेके यहाँ तक है, इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड मेरे पास क्या है, एम आर डबल डैश, ठीक है जी। और मेरे पास जो ये कंप्लीट है ये वाला, इसका मेरे पास ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड क्या ले लिया हमने, हमने ले लिया जी एम आर, ठीक है, ओके। अब यहाँ से हम बात करते हैं अपने फर्स्ट पॉइंट, पॉइंट की। फर्स्ट पार्ट हमारे पास है lower sum partition F P dash minus के लोअर सम एफ पी। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, लोअर सम हमारे पास क्या होता है प्यारे बच्चों, greatest lower bound into length of that interval, यही होता है हमारे पास M R delta R summation होता है, ठीक है। तो उस समेशन को हमने ओपन कर रखा है यहाँ पे दो चीज़ों में, ठीक है। तो मेरे पास पी डैश है, पी डैश के पास एक पॉइंट ज़्यादा है, कौन, अल्फा। तो लोअर सम के अंदर हमारे पास कौन से कौन से इंटरवल आएंगे, ये दोनों इंटरवल आ जाएंगे, हाँ जी, ठीक है। तो जो ये इंटरवल है मेरे पास एक्स आर माइनस वन से अल्फा, इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड क्या है, एम आर डैश। तो लिखेंगे यहाँ पे एम आर डैश, ठीक है। और यहाँ पे क्या आएगी, इसकी लेंथ आएगी डेल्टा, डेल्टा की वैल्यू क्या आएगी, अल्फा माइनस के एक्स आर माइनस वन, हाँ जी। ये मेरे पास क्या आ जाएगी, लेंथ आ जाएगी, ओके। प्लस अब मेरे पास सेकंड इंटरवल ही आ गया, क्योंकि इसके पास भी क्या है, अल्फा है, एक्स आर है। तो इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड कौन है, M R double dash, M R double dash. इसकी लेंथ क्या आएगी इंटरवल की, एक्स आर माइनस अल्फा, ठीक है जी। उसके बाद क्या है फिर, minus lower sum of F P. तो इसके लिए हमारे पास ये इंटरवल बचा, ठीक है जी। ये इंटरवल है हमारे पास, क्योंकि ये इंटरवल तो पार्टीशन पी के पास भी है ना, एक्स आर माइनस वन से एक्स आर तक, ठीक है, ओके। तो इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड कौन, कौन होगा, एम आर होगा, हाँ जी। और इसकी लेंथ ऑफ इंटरवल क्या आएगी, ये आएगी हमारे पास X R minus X R minus one, हाँ जी। इतना काम हमारे पास हो गया, ओके। जल्दी से इसको नोट कर लीजिए एक बार। अब देखो हमारे पास ये पार्ट तो कॉमन रहने वाला है, ये वाला पार्ट, ठीक है। ये पार्ट आप एक बार नोट कर लीजिए, फिर सेकंड पार्ट के अंदर भी ये पार्ट आप खुद से लिखोगे, ठीक है। अदरवाइज एक बार लिख दिया इनफ है। तो सेकंड पार्ट में डायरेक्ट लिख दूंगा फिर इसके हेल्प से। तो मैं इसको यहाँ से इरेज कर देता हूँ।
अब देखो प्यारे बच्चों, इसके बाद हमारे पास L F P dash minus के L F P is equal to M R dash alpha minus के X R minus one plus के M R double dash X R minus के अल्फा माइनस एम आर, और यहाँ पे एक्स आर है तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर अपने पास से अल्फा सब्ट्रैक्ट करते हैं और अल्फा ऐड करते हैं, ठीक है। तो माइनस के अल्फा कर दिया, प्लस के अल्फा कर दिया, माइनस एक्स आर माइनस के वन, ठीक है। इतना काम हम कर देंगे। क्या आप इसको एंजॉय कर रहे हो? अगर एंजॉय कर रहे हो तो नीचे अच्छे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लग रहा है, आपको समझ आ रहा है, आपको आसान लग रहा है या नहीं लग रहा, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो मेरे पास इतना काम हो गया, ठीक है जी। इसको एज इट इज लिखेंगे अल्फा माइनस के X R minus one plus के M R double dash X R minus के अल्फा माइनस, अब यहाँ से इसका एक अलग से बना दूँ इंटरवल, हाँ जी, माइनस एम आर की मल्टीप्लाई इसके साथ कर दूँ तो मेरे पास क्या बन जाएगा, X R minus one minus के मल्टीप्लाई यहाँ करूँगा माइनस एम आर की, तो ये बनेगा अल्फा माइनस के एक्स आर माइनस वन, ठीक है। थ्योरम इस प्रकार से करेंगे, एग्जाम के अंदर आप भूल ही ना पाओ, ठीक है। चीज़ों को समझते हुए सब कुछ इसी के अंदर से निकालेंगे, आपको चीज़ें क्रैम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी प्यारे बच्चों। एक बार बस इसको खोल कर जस्ट देख लेना, थ्योरम आपकी तैयार, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे alpha minus X R minus one, यहाँ पे भी alpha minus X R minus one, तो alpha minus X R minus one यहाँ पर भी है और वहाँ पर भी है, तो क्या हम इसको कॉमन निकाल सकते हैं? हाँ जी, कॉमन निकालेंगे तो बचेगा क्या, यहाँ से बचेगा एम आर डैश और यहाँ से बचेगा माइनस के एम आर, हाँ जी, और यहाँ पे आ जाएगा अल्फा माइनस के एक्स आर माइनस वन, ठीक है, प्लस अब यहाँ से देखो एक्स आर माइनस अल्फा, यहाँ पे एक्स आर माइनस अल्फा, ये कॉमन आ जाएगा तो क्या बचेगा यहाँ पे M R double dash minus के एम आर, और ये बन जाएगा हमारे पास एक्स आर माइनस के अल्फा, ठीक है जी, ओके। इतना काम हमारे पास हो गया, राइट। तो यहाँ पे मुझे एक वर्ड और लिखना था, ठीक है, कोई नहीं, मैं लिख देता हूँ। जो रिस्पेक्टिवली हमने लिखा है इस रिस्पेक्टिवली के बाद ही, ठीक है, इसी के बाद यहाँ पे मैं एक वर्ड लिख देता हूँ, ठीक है, वो आप लिख लेना, right. M R dash, M R double dash, M R be the greatest lower bound of this interval, this interval and this interval respectively. उसके बाद जो नेक्स्ट लाइन आएगी उसके अंदर क्या लिखना आपको, अब देखो हमारे पास ये चीज़ थी प्यारे बच्चों, इंटरवल ये हमारे पास है X R minus one alpha, अल्फा एक्स आर और x r minus one alpha x r, ठीक है जी। तो यहाँ से इसका मेरे पास ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड क्या बनेगा, इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड मेरे पास एम आर डैश है, ठीक है जी। और मेरे पास ये इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड क्या है, एम आर है। तो क्या मैं ये ऐसे लिख सकता हूँ, जो एम आर होगा वो less than is equal to M R dash होगा, एंड जो मेरे पास अब इसका आएगा एम आर डबल डैश, ये भी क्या होगा, less than is equal to M R हो जाएगा। बोलो हो जाएगा कि नहीं ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। देखो हमारे पास जो ये था इंटरवल, यहाँ पे मेरे पास एक्स नोट से मेरे पास एक्स एन था, ठीक है, ये मेरे पास कोई पॉइंट है x r minus one alpha और x r, greatest lower bound से छोटा, यानी लोअर बाउंड में सबसे अपर बाउंड, ठीक है जी। तो मेरे पास जो ये इंटरवल है, ये वाला, जस्ट ये वाला बता रहा हूँ मैं, मतलब लास्ट वाला इंटरवल, ठीक है। इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड मेरे पास यहाँ पे बनेगा एक्स आर माइनस वन, और इसका मेरे पास वो भी मेरे पास यहाँ बन जाएगा। तो ये मेरे पास जो होगा ये less than is equal to हो जाएगा इस वाले से, ठीक है जी, और यही less than is equal to हो जाएगा इस इंटरवल वाले से, राइट। ये चीज़ें मैंने आपको जब थ्योरम की हमने फर्स्ट पार्ट के इंट्रोडक्शन का, तब भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो बस आपको ये काम लिख देना, ठीक है जी, इतना लिख दोगे उसके बाद आप ये स्टार्ट कर देना अपना काम, राइट। तो हमारे पास इतना काम हो गया, ओके जी। तो इसके बाद यहाँ से क्या मैं इस चीज़ को greater than equal to zero लिख दूँ कि मेरे पास L F P dash minus के L F P greater than equal to zero है। अब आप सोचोगे सर ये कैसे लिखा, बताऊँ क्यों कैसे लिखा है मैंने ये, देखो ये लिखा इस प्रकार से, क्योंकि जो मेरे पास एम आर डैश माइनस के एम आर होगा, एक सेकेंड एक second, M R dash minus के एम आर, ठीक है, एम आर डैश माइनस के एम आर, क्या ये क्वांटिटी मेरे पास पॉजिटिव होगी, greater than is equal to zero? क्यों? क्योंकि देखो एम आर क्या है, less than is equal to M R dash है, यानी एम आर डैश बड़ी क्वांटिटी है एम आर से, तो एम आर डैश बड़ी है और बड़े में से छोटा घटाएँगे तो आंसर क्या आएगा, ग्रेटर देन जीरो आएगा, ठीक है। इक्वल टू जीरो भी हो सकता है क्योंकि ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड की बात कर रहे हैं हम। इसी प्रकार से M R double dash minus के M R, M R double dash यहाँ पे हमारे पास एम आर आएगा, सॉरी, ठीक है, M R less than is equal to M R double dash, जो एम आर है वो एम आर डबल डैश से छोटा है, तो ये वैल्यू भी मेरे पास क्या आ जाएगी, M R double dash minus के M R greater than is equal to zero. और आपको पता है जो लेंथ होती है ये तो पॉजिटिव होती है, यानी नॉन नेगेटिव, सॉरी पॉजिटिव नहीं non negative, greater than is equal to zero, और ऐसे हमारे पास एक्स आर माइनस के alpha greater than is equal to zero, ठीक है जी। ये हमारे पास क्या होती है, greater than is equal to zero, okay. इतना काम हमारे पास हो गया, हाँ जी इतना काम हमारे पास हो गया। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं L F P dash greater than is equal to, इसको साइड लेके जाएंगे तो एल एफ पी, ठीक है जी। ये बात हमारे पास किसके लिए हुई है, एक पॉइंट के लिए, अल्फा के लिए, ठीक है। इसी प्रकार अगर मेरे पास पार्टीशन जो रिफाइनमेंट है पी डैश, उसके पास क्या हो, पॉइंट पी पॉइंट ज़्यादा हो जाए, ठीक है जी, पी पॉइंट ज़्यादा हो जाए, हम मान लेते हैं फाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स, ठीक है। यहाँ पे तो हमारे पास सिर्फ एक पॉइंट ज़्यादा, ये चीज़ आपने नोट कर ली होगी, ठीक है। If refinement P dash has P points more than P, P से P डैश के पास कितने पॉइंट ज़्यादा है, P पॉइंट ज़्यादा है। अभी हमने जो काम किया ये काम किया सिर्फ एक पॉइंट के लिए, ठीक है। अगर P पॉइंट ज़्यादा हुए तो क्या होगा, then repeat the above argument P times and hence we get the same result. जो आपने ये काम किया है, ये काम आपको P टाइम रिपीट करना है। हमने एक पॉइंट के लिए किया, आप फिर एक पॉइंट और ले लो, बीटा ले लो, फिर गामा ले लो, ठीक है। इसी प्रकार से डेल्टा पॉइंट, इस प्रकार से P पॉइंट लेते रहो आप, ठीक है जी। Alpha one, alpha two, alpha three, alpha four, alpha five, alpha N, alpha P, इस टाइप से पॉइंट ले सकते हो, ठीक है। उन सभी के अंदर भी क्या आने वाला है, ये value greater than equal to zero आने वाली है। हाँ जी, ये वैल्यू क्या आने वाली है, greater than equal to zero. तो सभी में चीज़ें क्या आएंगी, कॉमन आएंगी, तो वहाँ से हमारे पास रिजल्ट सेम आएगा। तो therefore L F P dash greater than is equal to L F P, ये हमें प्रूव करना था। फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया, जल्दी से नोट करो, फिर बात करते हैं सेकंड पार्ट की। राजी हैं हम उसी में जिसमें तेरी रजा है, सारे जहां के मालिक तेरा ही आसरा है। अब देखो, अब बात करेंगे हम सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट हमारे पास क्या है, अपर सम पार्टीशन का, less than is equal to upper sum, ओ रिफाइनमेंट का, sorry, less than is equal to upper sum partition का, ये हमारे पास है। इस चीज़ को प्रूव करते हैं। तो सेकंड पार्ट हमारे पास यहाँ से स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट पार्ट के ऊपर लिखा था वो सेम इसमें भी रहेगा, ठीक है जी, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास ये एक्स आर माइनस वन से alpha less than x R, ठीक है जी। एक इंटरवल हमारे पास इसका बनेगा, एक इंटरवल हमारे पास फिर इसका बनेगा, और एक इंटरवल हमारे पास इसका बनेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे बात की थी हमने ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड की, तो यहाँ पे अपर की तरफ गया हुआ है, अपर की तरफ गया हुआ है, तो वहाँ पे बात किसकी करेंगे, लिस्ट अपर बाउंड की, ठीक है जी। अपर बाउंड है तो अपर बाउंड की बात करेंगे, ठीक है। तो let M R dash, M R double dash, M R, यहाँ पे कैपिटल एम है, कैपिटल एम है, कैपिटल एम है, ध्यान रखना, ठीक है जी। Be the least upper bounds of interval X R minus one से अल्फा, हाँ जी, अल्फा से X R and X R minus one से एक्स आर रिस्पेक्टिवली, ठीक है। ये हमारे पास हो गए लीस्ट अपर बाउंड। देयरफॉर अब हमारे पास लीस्ट अपर बाउंड, देखो ये मेरे पास एक इंटरवल मान लेते हैं, ठीक है जी, इसका मेरे पास लीस्ट अपर बाउंड आएगा, ठीक है, यहां से मेरे पास इसका लीस्ट अपर बाउंड आएगा, तो लीस्ट अपर बाउंड किसका ज़्यादा बड़ा होगा, तो लीस्ट अपर बाउंड मेरे पास जो एक्स आर इंटरवल है, ठीक है, एक्स आर माइनस वन से एक्स आर, इसका क्या होगा, ग्रेटर होगा। तो देयरफॉर हमारे पास जो एम आर डैश होगा वो less than is equal to होगा जी एम आर से, and M R double dash होगा वो भी क्या होगा, less than is equal to होगा एम आर से। ओके, नाउ हमारे पास क्या गिवन है, U F P dash minus के U F P is equal to U F P dash. U F P dash की जब बात करेंगे तो इस इंटरवल की बात करेंगे पहले और इस इंटरवल की बात करेंगे। इस इंटरवल का लीस्ट अपर बाउंड क्या है जी, लीस्ट अपर बाउंड इसका एम आर डैश, ठीक है, और इसकी लेंथ क्या होगी, अल्फा माइनस के X R minus one plus, इसकी बात करेंगे, इसका लीस्ट अपर बाउंड क्या है, एम आर डबल डैश, ठीक है, और इसकी लेंथ क्या होगी, एक्स आर माइनस के अल्फा, हाँ जी, बी माइनस ए होती है लेंथ, तो हमारे पास एक्स आर माइनस अल्फा, फिर आता हमारे पास माइनस। अब यू एफ पी इसकी बात करेंगे तो इसका हमारे पास लीस्ट अपर बाउंड क्या है, एम आर है, ठीक है, और इसकी लेंथ क्या बनेगी, X R minus X R minus one, इतना कम हो गया हमारे पास। ओके, तो सेम चीज M R dash alpha minus के X R minus one plus के M R double dash X R minus alpha minus M R, इसके अंदर भी हम क्या करेंगे, अल्फा सब्ट्रैक्ट करेंगे, अल्फा ऐड कर देंगे, ठीक है जी, इतना काम हमने कर दिया। ओके, ये चीज़ें सेम रहेंगी, M R dash alpha minus X R minus one plus के M R double dash X R minus के अल्फा माइनस एम आर, इसके मल्टीप्लाई इसके साथ कर देंगे तो एक्स आर माइनस अल्फा, फिर माइनस एम आर, इसको एक अलग मान लिया तो अल्फा माइनस के एक्स आर माइनस वन, ठीक है जी, इसको मैंने एक पॉइंट मान लिया, इसको मैंने एक पॉइंट मान लिया, तो माइनस एम आर के मल्टीप्लाई इसके साथ भी, माइनस एम आर के मल्टीप्लाई इसके साथ भी, ठीक है। अब यहाँ से alpha minus X R minus one, तो alpha minus X R minus one common आ जाएगा, तो अंदर बचेगा एम आर डैश माइनस के एम आर, और ये आ जाएगा अल्फा माइनस के X R minus one plus X R minus alpha, X R minus alpha common आ जाएगा, तो अंदर बचेगा M R double dash minus के M R X R minus के अल्फा। हाँ जी, ये हमारे पास आ गया। ओके, तो क्या मैं इसको ये लिख दूं less than is equal to zero? आप सोच रहे होंगे सर ये कैसे लिखा less than is equal to zero, जैसे जैसे हमने फर्स्ट पार्ट के अंदर लिखा था। ठीक है, देखो कैसे, हमें पता है कि जो एम आर डैश माइनस के एम आर है ये हमारे पास क्या होगा, less than is equal to zero होगा। क्यों होगा less than is equal to zero? क्योंकि देखो हमारे पास ये है तो M R dash less than is equal to M R, M R बड़ा है किससे, एम आर डैश से। ठीक है जी, लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एम आर डैश बड़ा दिखा रखा है, तो माइनस साइन कॉमन लेंगे तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी ना। देखो ये एम आर डैश है, ये एम आर है, सपोज करो यहाँ पे क्या है, एक टू लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या है, फाइव है। ठीक है, तो यहाँ पे एम आर की वैल्यू फाइव है ना, तो यहाँ पे एम आर की वैल्यू फाइव होगी, एम आर डैश की वैल्यू टू होगी, तो ये क्या है मेरे पास टू माइनस के फाइव है, तो ये वैल्यू क्या होगी प्यारे बच्चों, नेगेटिव होगी ना, बोलो नेगेटिव होगी, यस। तो ये चीज़ मेरे पास नेगेटिव हो जाएगी इस टाइप से। टू और फाइव लिखना नहीं है, ये जस्ट आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ मैं, कभी एग्जाम के अंदर लिख के आ जाओ। तो अब मेरे पास ये आ गया अल्फा माइनस के एक्स आर माइनस वन, जो ये वैल्यू है, ये वैल्यू तो हमेशा मेरे पास क्या होती है, नॉन नेगेटिव होती है, greater than equal to zero होती है, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, लेंथ ऑफ इंटरवल, लेंथ है, लेंथ कैसी होती है जी, जीरो और पॉजिटिव। ठीक है, अब ये आ गया next M R double dash minus के एम आर, ये वैल्यू भी क्या होगी, लेस देन इक्वल टू जीरो, क्योंकि एम आर यहाँ पे छोटा दिखा रखा है लेकिन एम आर यहाँ पे क्या है, बड़ा है एम आर डबल डैश से। ठीक है जी, और ये लेंथ मेरे पास क्या हो जाएगी, एक्स आर माइनस के alpha greater than is equal to zero. ठीक है, अब देखो ध्यान से, ये वैल्यू नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो negative multiply positive, minus plus क्या होता है, माइनस होता है। ठीक है जी, फिर यहाँ से माइनस प्लस क्या होता है, माइनस होता है, तो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, नेगेटिव वैल्यू। ठीक है जी, less than is equal to zero का मतलब क्या होता है, नेगेटिव वैल्यू होती है ना, नंबर लाइन के ऊपर जीरो से लेफ्ट साइड चलते हैं तो वैल्यू कैसे आती है, नेगेटिव, तो उसको मैंने ऐसे दिखा दिया। ठीक है जी, ये हमारे पास हो गया। ओके, ये आपने नोट कर लिया होगा। तो ये हमारे पास किसके लिए ट्रू हुआ है, एक पॉइंट के लिए ट्रू हुआ। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं U F P dash less than is equal to U F P, यही मैं प्रूव करना था, U F P dash less than is equal to U F P. हाँ जी, इतना कम हमारे पास हो गया। ये वैल्यू ट्रू किसके लिए, एक पॉइंट के लिए ट्रू है, लेकिन हम, हम क्या चाहते हैं कि रिफाइनमेंट है उसके अंदर मान लेते हैं एक ही पॉइंट ना होकर के पी पॉइंट हो जाए, पी से ज़्यादा। हाँ जी, कितने पॉइंट हो सकते हैं वो तो हमें नहीं पता, हमने एक के लिए ट्रू किया, अब जो नेक्स्ट पी होंगे उनके लिए चेक करते हैं, उनके लिए भी क्या होगा, ट्रू होगा, क्योंकि यहाँ पे क्या रखा है, जीरो आ रखा है। ठीक है, लिख देते हैं उसको भी, if refinement P dash has P points more than P, ठीक है जी, then repeat the above argument, then repeat the above argument P times one by one, ठीक है जी, we get same result. हर बार एक एक बार करके उसको रिपीट करते जाएँगे तो हमें वापस से क्या मिल जाएगा, सेम रिजल्ट मिल जाएगा, U F P dash less than is equal to U F P, ठीक है। तो ये थ्योरम हमारी हो गई कंप्लीट। अब बात करते हैं नेक्स्ट थ्योरम की। नेक्स्ट थ्योरम हमारे पास, if P dash is a refinement of P containing P points more than P. अब इसके पास पी पॉइंट ज्यादा होंगे, हमने लिया था पहले एक पॉइंट, अब अगर पी पॉइंट ज्यादा हो and mod f of x less than is equal to k, ये भी क्या है, एफ बाउंडेड है, ठीक है जी। अब इन्होंने क्या किया, लैंग्वेज को टर्न कर दिया। पहले बोलता था f is bounded in close interval A B के अंदर, ठीक है जी। अब बोलता है कि mod f of x less than is equal to k, इन्होंने अब की बार इसके बाउंड्री बता दिए, ठीक है जी, कि मोड जो एफ ऑफ एक्स है, एफ एक्स के बाउंड क्या होंगे, माइनस के और के होंगे, ठीक है जी। For all x belongs to close interval A B के लिए, then first part lower sum F P less than is equal to lower sum F P dash less than is equal to lower sum F P plus k two P k delta, ठीक है जी। और second U F P greater than is equal to U F P dash greater than is equal to U F P minus two P k delta, where जो नॉर्म पी होगी वो less than is equal to delta होगी, ठीक है जी। जो हमारे पास नॉर्म पी है वो क्या होगी, less than is equal to delta होगी। करते हैं इसको प्रूव। जो हमने फर्स्ट थ्योरम की है सेम उतना काम तो हमें करना ही करना है इसके अंदर, ठीक है जी। उसके बाद आगे काम करेंगे फिर। तो करते हैं यहां से first part start. Let P dash be a refinement of partition P. P partition है तो हम ले लेते हैं पार्टीशन यहाँ पे A is equal to x naught, x one, x two and so on, x r minus one, x r and so on, x n is equal to b. ये पार्टीशन किसके हमारे पास, of close interval A B के लिए, ठीक है जी। पी डैश एक रिफाइनमेंट है इस पार्टीशन पी की, एंड पी डैश हैज कितने पॉइंट ज्यादा, वन पी पॉइंट ज्यादा, लेकिन हम बात करें यहाँ पे पहले एक पॉइंट की। P P dash has just one point more than P with जो ये पॉइंट होगा वन पॉइंट, इसको मान लेते हैं अल्फा से, ठीक है जी। ये पॉइंट हमारे पास क्या है, अल्फा। किस प्रकार से है ये, X R minus one less than alpha less than X R, ठीक है जी, ये हमारे पास हो गया। ओके, इतना काम हमारे पास हो चुका है। नाउ अब हमें करना क्या है, फर्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। लेट लोअर सम है, लोअर सम के अंदर क्या होता है, greatest lower bound. Let M R dash, M R double dash, M R be the greatest lower bound of close interval हमारे पास कौन सा, एक्स आर माइनस वन से अल्फा, अल्फा से एक्स आर और एक्स आर माइनस वन से एक्स आर रिस्पेक्टिवली, ठीक है जी, ये हमारे पास हो गया। तो देयरफॉर जो हमारे पास ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड होगा इस वाले का एक्स आर माइनस वन का क्या है, एम आर, ये क्या होगा जी, less than is equal to M R dash and M R less than is equal to M R double dash, ठीक है जी, ये हमारे पास हो जाएगा। सबसे बड़ा ये था, ये पॉइंट तो क्या है, इसके बीच के बीच के पॉइंट है, ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया। तो फर्स्ट पार्ट क्या कहता है हमारे पास, L F P dash minus के L F P is equal to L F P dash है। तो इस पार्ट को मैं जल्दी जल्दी कर दूं क्योंकि फर्स्ट पार्ट फर्स्ट थ्योरम हम कंप्लीट कर चुके हैं, वही काम करना अभी तक यहाँ पे, ठीक है जी, उतना ही काम करना है। तो एल एफ पी हमारे पास है, तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा M R dash alpha minus के एक्स आर माइनस वन प्लस के M R double dash X R minus के अल्फा माइनस के M R X R minus के X R minus one M R dash alpha minus के X R minus one plus के M R double dash X R minus के अल्फा माइनस के M R X R minus alpha plus alpha minus X R minus one, और यहाँ से M R dash alpha minus के X R minus one plus के M R double dash X R minus के अल्फा माइनस के M R X R minus के अल्फा माइनस के M R alpha minus के एक्स आर माइनस वन, ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया। तो ऊपर वाले पार्ट को मैं इरेज कर देता हूँ, या आपने नोट कर लिया होगा, जस्ट अभी फर्स्ट थ्योरम ही कर रहे हैं जो हमने अब थ्योरम की थी, ठीक है, जस्ट अभी तक वही कर रहा हूँ मैं भी, ठीक है।
तो इसके बाद हमारे पास alpha minus x r minus one common आ जाएगा, तो ये बनेगा एम आर डैश माइनस के एम आर, ठीक है, अल्फा माइनस के एक्स आर माइनस वन प्लस के एम आर डबल डैश माइनस के एम आर, और ये बनेगा एक्स आर माइनस के अल्फा, ठीक है। इतना काम हमारे पास हो गया। और ये वैल्यू मेरे पास क्या थी, पॉजिटिव, क्योंकि एम आर डैश ग्रेटर है एम आर से। एक सेकंड, एक सेकंड, मैंने फिर कुछ गड़बड़ कर दी क्या यहाँ पे। एम आर डैश माइनस के एम आर, यहाँ पे एम आर छोटा है, ठीक है, एम आर यहाँ पे एम आर छोटा है, ठीक है जी, एम आर डैश माइनस के एम आर, राइट। तो ये वैल्यू मेरे पास क्या है, greater than zero, greater than is equal to zero, lower sum F P dash minus के लोअर सम एफ पी, ठीक है जी, because M R dash minus के M R greater than is equal to zero, alpha minus के x r minus one greater than is equal to zero, M R double dash minus के M R greater than is equal to zero, x r minus के alpha greater than is equal to zero, क्योंकि ये रिजल्ट हमारे पास हो गया। तो ये वैल्यू मेरे पास क्या आ गई, greater than is equal to zero आ गई, ठीक है जी। इतना काम हम कर सकते हैं यहाँ से। तो यहाँ से तो हमारे पास क्या चीज़ प्रूफ हो जाएगी कि जो एल एफ पी डैश है वो ग्रेटर देन क्या हो गया जी, this implies L F P dash greater than is equal to L F P, ठीक है। यहाँ तक हमारे पास काम हो गया। और ये मेरे पास क्या है, इसको मान लेता हूँ मैं थोड़ी देर के लिए कि मेरे पास है जी इक्वेशन नंबर वन, क्योंकि इसका हम अभी यूज करने वाले हैं, ठीक है। इसको मान लेता हूँ मैं इक्वेशन नंबर वन, ओके। ये चीज़ हमने प्रूव कर दी, ठीक है जी। F P dash greater than equal to L F P, ये किसके लिए ट्रू हुई है, एक पॉइंट के लिए ट्रू हुई है, ठीक है। हमें ट्रू किसके लिए करना है, पी पॉइंट के लिए ट्रू करना है। करते हैं, if refinement P dash has P points more than P, then repeat the above argument P times. Hence we get the same result. That is L F P dash greater than is equal to L F P, ठीक है जी। इसको मान लेता हूँ एन इक्वल टू टू, तो इसको मान लेता हूँ इक्वेशन टू मेरे पास हो गई, ठीक है। इसको मैं इक्वेशन, चलो ठीक है, एन इक्वल टू मेरे पास टू हो गई है, राइट। तो देखो यहाँ से हमारे पास एक चीज़ प्रूव हो गई कि L F P less than equal to L F P dash, ये चीज़ हम पहले प्रूव कर चुके हैं, ठीक है। अब जो हमारा मेन काम शुरू होगा, जो मेन काम शुरू होगा इस थ्योरम का, वो काम अब शुरू होगा कि एल एफ पी प्लस के टू पी के डेल्टा, ठीक है जी, ये ग्रेटर देन होगा इससे, ठीक है जी। इसके बात करते हैं, देखो ये चीज़ हमने प्रूव कर दी है, राइट, ये चीज़ आपने पिछले थ्योरम के अंदर भी प्रूव कर दी थी, वही काम हमने अभी तक यहाँ किया, राइट, इतना काम हमारे पास हो गया। तो देखो मैं अब यहाँ से जो ये काम किया हमने, इस काम को रेज कर दूँ, सेम काम था, आपने पहले नोट कर लिया। जो हमारा मेन काम होगा वो काम यहाँ से होगा, ठीक है। ये हमारे पास है L F P dash minus के L F P is equal to this, ठीक है। इसको मैंने मान रखा है इक्वेशन नंबर वन। अब हमारे पास गिवन क्या प्यारे बच्चों, इन्होंने कहा है कि mod f of x less than is equal to k for all x belongs to close interval a b, ठीक है। तो mod f of x less than is equal to k for all x belongs to close interval a b के लिए, ठीक है, ये बात ट्रू है, ओके। जो मोड एफ ऑफ एक्स है less than is equal to k है, क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं minus k time less than is equal to f of x less than is equal to k for all x belongs to close interval a b के लिए, हाँ जी, ठीक है, ऐसा हम इसको लिख सकते हैं, हाँ जी लिख सकते हैं ऐसा इसको, ठीक है जी। इतना काम हमारे पास हो गया। तो यहाँ से माइनस के less than is equal to f of x, ठीक है। तो यहाँ से देखो हमारे पास जो एम आर है वो क्या है, छोटा है एम आर डैश से, तो m r less than is equal to m r dash, ठीक है। ये बात मैंने इसको देख कर नहीं लिखी, ये बात जो हम लेके चले थे, जो एम आर था less than is equal to m r dash and m r less than is equal to m r double dash, मैंने वहां से लिखी है, ठीक है। वहां पर भी और यहाँ पर दोनों चीजें पॉजिटिव थी, इसलिए मैंने यहाँ से यूज कर लिया, ठीक है जी। Less than is equal to k for all x belongs to close interval a b, इतना काम हो गया हमारे पास। माइनस के less than is equal to m r less than is equal to m r dash है, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं m r dash minus k m r less than is equal to k for all x belongs to close interval a b, हाँ जी। इस बात को मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना कि एम आर डैश बड़ा है एम आर से, तो m r dash minus k m r less than is equal to k, ये भी चीज़ हमारे पास क्या होगी, इसके अंदर रहेगी, ठीक है जी।
माइनस के प्लस के, तो यहाँ पे क्या करूँ, के ऐड कर दूँ, यहाँ पर के यहाँ पे ऐड कर दूँ, तो मेरे पास क्या बन जाएगा, ये बनेगा zero less than is equal to M R dash minus K M R less than is equal to two K. हाँ जी, for all x belongs to close interval A B. ठीक है जी, अब जो मेरे पास ये वैल्यू होगी, ये वैल्यू क्या होगी, टू के से less than is equal to हो जाएगी। ठीक है जी, तो सिमिलरली ये वैल्यू मैंने इसके लिए लिखी है, सेम काम मैं इसके लिए लिख सकता हूँ। तो similarly zero less than is equal to M R double dash minus K M R less than is equal to two K for all x belongs to A B. ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया। ओके, देयरफॉर इक्वेशन वन बिकम्स, ये वैल्यू अब यहाँ पे पुट कर देंगे तो हमारे पास इक्वेशन वन क्या बन जाएगी वो लिखते हैं। तो हमारे पास बनेगी L F P dash minus K L F P. हाँ जी, अब जो ये वैल्यू मेरे पास है M R dash minus K M R, ये वैल्यू क्या है, less than is equal to two K है, तो ये वैल्यू मेरे पास क्या हो जाएगी, less than is equal to two K. हाँ जी, और ये हमारे पास है अल्फा माइनस के एक्स आर माइनस वन प्लस जो ये वैल्यू होगी मेरे पास, ये भी क्या है, less than is equal to two K, तो यहाँ पे भी टू के आ जाएगा मेरे पास। ठीक है जी, और ये एक्स आर माइनस के अल्फा, ठीक है, तो ये वैल्यू देखो टू के यहाँ पे, टू के यहाँ पे, टू के कॉमन आ जाएगा। हाँ जी, तो ये बनेगा मेरे पास अल्फा माइनस के x R minus one plus X R minus K alpha, तो टू के। अब यहाँ पे अल्फा से अल्फा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा क्या, X R minus K X R minus one. हाँ जी, और ये वैल्यू मेरे पास क्या गिवन है, X R minus X R minus one. देखो यहाँ पे लिखा हुआ है where norm P less than is equal to delta. ठीक है जी, norm P less than is equal to delta. ठीक है, तो मेरे पास ये आ गई norm P less than equal delta, maximum length मेरे पास क्या बनेगी, यही बनेगी ना। ठीक है जी, तो यहाँ से मेरे पास क्या जाएगा, less than is equal to two K delta, because of norm P less than is equal to delta, this implies X R minus K X R minus one less than is equal to delta. इसकी हेल्प से मैंने लिख दिया टू के डेल्टा। ठीक है जी, तो यहाँ से मेरे पास क्या हो जाएगा, therefore L F P dash minus K L F P less than is equal to two K delta. हाँ जी, इतना काम हो, हमारे पास हो गया। ओके, ये चीज़ आपने नोट कर ली होगी, तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ L F P dash less than is equal to L F P.
प्लस के टू के डेल्टा, ठीक है। इतना काम हमारे पास हो गया। ओके जी, दो इक्वेशन हमारे पास बन चुकी थी, इसको मान लेता हूँ इक्वेशन थ्री, राइट। ओके, यहाँ पे मेरे पास टू के डेल्टा, लेकिन ये पॉइंट किसके लिए था, एक बार के लिए था, लेकिन जो पी पॉइंट था वो मेरे पास क्या है, रिफाइनमेंट के पास पी पॉइंट ज़्यादा है, ठीक है जी, P points more than P, यानी क्या गिवन लिख देता हूँ यहाँ पे, given refinement P dash has P points more than P, P points more than P, then introduce the points one by one by above argument we get. एक एक बार हर पॉइंट को इंट्रोड्यूस करेंगे हम, एक बार अल्फा ले लिया, दूसरे बार अल्फा वन, अल्फा टू, अल्फा थ्री, इस प्रकार से हम पॉइंट लेते जाएँगे, ठीक है जी। तो इस प्रकार काम करते जाएँगे तो हमारे पास एक पॉइंट लिया था तो टू के डेल्टा आया, दो पॉइंट लेंगे तो टू के टू डेल्टा हो जाएगा, तीन लेंगे टू के थ्री डेल्टा हो जाएगा, चार लेंगे टू के फोर डेल्टा हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर पी पॉइंट लेंगे तो टू के पी डेल्टा हमारे पास हो जाएगा, ठीक है जी। तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, L F P dash less than is equal to L F P plus two K P delta, ठीक है जी। यही चीज़ हमारे पास, टू पी के डेल्टा या टू के पी डेल्टा, ठीक है जी, एक चीज़ हमारे पास हो गई। ओके, आल्सो ये बात हम, हमने देख ली है, ठीक है जी। और इक्वेशन टू की हेल्प से, इक्वेशन टू हमारे पास क्या थी कि L F P less than is equal to L F P dash, ये हमारे पास हो गया। ओके जी, तो देयरफॉर यहां से हम क्या लिख सकते हैं, इन दोनों की हेल्प से हम क्या लिखेंगे, आल्सो यहाँ लिख देता हूँ आल्सो फ्रॉम टू, क्योंकि टू के अंदर मुझे चीज़ें प्रूव की थी, ठीक है जी। तो एल एफ पी क्या है, less than is equal to L F P dash, ठीक है, L F P less than is equal to L F P dash, ठीक है जी। और एल एफ पी डैश किससे लेस है, less than is equal to L F P, L F P plus के टू पी के डेल्टा या टू के पी डेल्टा, ठीक है जी। हमें यही तो प्रूव करना था, हेंस द रिजल्ट।
बस हो गया हमारा प्रूफ। तो फर्स्ट पार्ट कंप्लीट, ठीक है जी, जल्दी से नोट कर लो। अब बताओ जो सेकंड पार्ट है वो सेकंड पार्ट क्या आप खुद ट्राई कर सकते हो? बिल्कुल सेम काम करना है ऐसे, ठीक है। एक सेकंड पार्ट मैंने प्रीवियस थ्योरम के अंदर करवा दिया, ठीक है जी, सेम काम उसके अंदर करना है, इस पार्ट के अंदर सेम काम करना है, ठीक है जी। इक्वेशन वन तक इक्वेशन वन बनेगी, फिर उसके बाद यही चीज़ यूज करनी है जो हमने यूज किया था, ठीक है। बस तो वहाँ पे एक चीज़ आएगी कि वहाँ पे एम आर डैश माइनस के एम आर है तो वहाँ पे एम आर माइनस के एम आर डैश होगा, तो उसको नेगेटिव साइन निकाल लेना है कॉमन, ठीक है। इतना सा काम करना आपको। तो सेकंड पार्ट मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, ठीक है, बिल्कुल आसान पार्ट है, आप इजीली कर सकते हो, मुझे आप पर विश्वास है, ठीक है जी। तो इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट थ्योरम की। नेक्स्ट थ्योरम हमारे पास, if f and g are real valued bounded functions define on close interval A B and P be any partition of close interval A B, then first part कहता है कि lower sum f plus g comma p greater than is equal to lower sum f p plus lower sum g p. Second part upper sum f plus g comma p less than is equal to u f p plus k u g p, ठीक है जी। ये हमारे पास है, इन चीज़ों को हमें शो करना है, इनको हमें प्रूव करना है, तो करते हैं इसको। तो हमारे पास गिवन क्या है, एफ और जी रियल वैल्यूड बाउंडेड फंक्शन है, ठीक है जी, define on close interval a b and P be any partition, ठीक है जी। यहाँ पर रिफाइनमेंट की बात नहीं है, यहाँ पे सिर्फ पार्टीशन की बात है, ठीक है। तो let P is equal to x one, x two, x three and so on, x r minus one, x r and x n is equal to b, be a partition of close interval a b, ठीक है जी। ये हमने क्या ले ली, एक पार्टीशन ले ली पी, ठीक है जी, किसी क्लोज इंटरवल ए बी की, and delta R be the length of sub interval x r minus one to x r for r is equal to one two three and so on n तक, ठीक है जी। ये हमारे पास है, हमने क्या ले लिया, जो डेल्टा आर है वो इसके लेंथ ले ली एक्स आर माइनस वन से एक्स आर की, राइट, ओके। अब बात करते हैं फर्स्ट पार्ट की। अब कहता है एफ और जी बाउंडेड है, बाउंडेड फंक्शन है, तो उसके बाउंड एग्जिस्ट करेंगे, और यहाँ पे एफ प्लस जी भी ले रखा है, ठीक है जी। तो लेट एम आर डैश और M R dash, M R double dash, M R double dash and M R M R are the greatest lower bound and least upper bound of f, g and f plus g respectively. ठीक है जी, जो f है उसका लीस्ट ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड और लीस्ट अपर बाउंड, g है उसका greatest lower bound least upper bound, f plus g है उसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड और लीस्ट अपर बाउंड, ये हमने यहाँ पे लेट कर लिया। ठीक है जी, तो बात करते हैं यहाँ से नाउ जो मेरे पास एम आर डैश होगा ये क्या होगा जी, less than of f of x होगा। हाँ जी, एंड जो एम आर डबल डैश होगा ये भी मेरे पास क्या होगा, less than of g of x होगा। हाँ जी, ये मेरे पास M R dash less than is equal to f of x और M R double dash less than is equal to g of x. जो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है वो एफ ऑफ एक्स का लेस देन इज इक्वल टू होगा और जो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है जी ऑफ एक्स का वो भी क्या होगा, less than is equal to g of x होगा। हाँ जी, तो इतना काम हमारे पास हो गया है। ओके, किसके लिए ट्रू है ये, फॉर ऑल आर के लिए, for all r belongs to close interval a b. ठीक है, इतना काम हमारे पास हो चुका है, राइट। अब क्या करो, इसको इसको ऐड कर दो, एम आर डैश प्लस के M R double dash less than is equal to f of x plus के जी ऑफ एक्स। ठीक है जी, इतना काम हो गया। एम आर डैश प्लस के M R double dash less than is equal to, इसको हम लिख सकते हैं एफ प्लस के जी ऑफ एक्स। हाँ जी, for all और r belongs to close interval a b, for all r belongs to close interval a b. ठीक है जी, यहाँ से हमने ले लिया, पार्टीशन थी, थी हमारे पास। ठीक है, तो r belongs to close interval a b ये हमने ले लिया यहाँ से। Okay, M R dash plus के M R double dash less than is equal to f plus के जी एक्स। तो यहाँ से हमारे पास क्या आया, जो एम आर डैश प्लस के एम आर डबल डैश है ये मेरे पास क्या है, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है किसका, एफ का। ये क्या है, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है किसका, जी का। This implies M R dash plus के M R double dash are greatest lower bound of f plus g. ये हमारे पास क्या है, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड हो गई एफ प्लस जी की। ठीक है जी, बट हमें पता है कि जो एफ प्लस जी है उसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड क्या है जी, एम आर है। ठीक है, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, therefore M R dash plus के एम आर डबल डैश ये मेरे पास क्या हो जाएगा, less than is equal to f plus g का ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड क्या होता है, एम आर के इक्वल है। ठीक है जी, okay, because of greatest lower bound of f plus g, ठीक है, इज इक्वल टू हमारे पास क्या है जी, एम आर। ठीक है, इस रिजल्ट का हमने यूज कर लिया। हमें बनाना क्या है, lower sum, lower sum, lower sum, sum बनाना है, सम बनाना है तो हम क्या करेंगे, इसके मल्टीप्लाई लेंथ से कर दें। ठीक है जी, तो M R dash delta R plus के M R double dash delta R less than is equal to M R delta R. ठीक है जी, वेयर डेल्टा आर मेरे पास क्या है, एक्स आर माइनस के एक्स आर माइनस वन, इसके मेरे पास लेंथ है। हाँ जी, अब यहाँ से समिंग करेंगे, यहाँ से समिंग करेंगे तो समेशन लगा देंगे, R is equal to one to N M R dash delta R plus के summation R is equal to one to N M R double dash delta R less than is equal to summation R is equal to one to N M R delta R. ठीक है, इतना काम हमारे पास हो गया। ओके, तो अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, ये summation M R dash delta R, ये ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड किसका है जी, एफ का है, और इंटू में लेंथ आ गई उसकी। ठीक है, लेंथ ऑफ इंटरवल, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, लोअर सम एफ फोर पी। ठीक है जी, lower sum F P plus के ये हमारे पास lower sum G P less than is equal to ये हमारे पास लोअर सम एफ प्लस के जी कोमा पी। हाँ जी, हमें ये प्रूव करना था क्या, हमें प्रूव करना है L F plus G comma P. तो क्या करेंगे, इस इनइक्वालिटी को रिवर्स कर देंगे, इसको साइड लिख देंगे, इसको साइड लिख देंगे। ठीक है जी, तो हमारे पास ये चीज़ आ जाएगी। तो यहाँ से लिख देता हूँ मैं L F plus G P greater than is equal to lower sum F P plus के लोअर सम जी पी। ठीक है जी, हैंस द रिजल्ट, राइट। तो हमारे पास फर्स्ट पार्ट प्रूव हो गया। ओके, जल्दी से नोट करो। अब बात करते हैं इसके सेकंड पार्ट की। ठीक है, सेकंड पार्ट के अंदर हमारे पास क्या हो जाएगा, सेकंड पार्ट के अंदर हमारे पास अब बात करेंगे हम लीस्ट अपर बाउंड की, कि f of x less than is equal to M R dash and g of x less than is equal to M R double dash for all r belongs to close interval A B. R हमारे पास यहीं से आ जाएगा क्लोज इंटरवल ए बी से या पार्टीशन से। ठीक है जी, ओके। अब इनको फिर से ऐड कर दो, लेफ्ट साइड में लेफ्ट साइड को ऐड कर दो, राइट साइड में राइट साइड को ऐड कर दो। Less than is equal to M R dash plus के M R double dash for all r belongs to close interval A B. ठीक है, एफ एक्स प्लस के जी ऑफ एक्स, तो इसको लिख सकता हूँ मैं एफ प्लस के g x less than is equal to M R dash plus के M R double dash, ठीक है जी, for all R belongs to this, okay. तो यहाँ से हमें क्या मिला, जो एम आर डैश है और एम आर डबल डैश है, ये हमारे पास क्या है, लीस्ट अपर बाउंड है जी, किसके, एफ के और जी के। तो एम आर डैश प्लस के M R double dash be the least upper bound of F plus G के, ठीक है जी। एफ प्लस जी के लीस्ट अपर बाउंड हो गया हमारे पास, ओके, ठीक है। तो इसके बाद ये लीस्ट अपर बाउंड है एफ प्लस जी का, बट एफ प्लस जी का लीस्ट अपर बाउंड हमारे पास क्या है जी, ये है कैपिटल एम आर। तो यहाँ पे हम इसके जगह पे कैपिटल एम आर पुट कर देंगे, हाँ जी, less than is equal to M R dash plus के M R double dash, because least upper bound of F plus G is equal to M R, ठीक है। ये हमारे पास हो गया इतना काम। अब क्या करते हैं, यहाँ से डेल्टा आर के मल्टीप्लाई कर देते हैं। लेंथ पॉजिटिव होती है तो इनइक्वलिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, प्लस के M R double dash delta R, ठीक है जी। तो यहाँ से समेशन अप्लाई करेंगे इसके ऊपर तो हमारे पास क्या जाएगा, ये लिख देता हूँ यहाँ पे, because of delta R is equal to X R minus के X R minus one greater than is equal to zero. तो समेशन अप्लाई करेंगे, R is equal to one to N M R delta R less than is equal to summation R is equal to one to N M R dash delta R plus के M R double dash delta R, इस पर समेशन अप्लाई कर दिया हमने, R is equal to one to N, ठीक है जी। और ये हमारे पास क्या बन जाएगा, ये हमारे पास अपर सम बनेगा, ठीक है जी, क्योंकि हमारे पास क्या है, एम है, कैपिटल एम है। तो ये अपर सम बन जाएगा किसका, एफ पी का, एफ पी का नहीं, एफ प्लस जी का, सॉरी एक सेकेंड। ये हमारे पास, मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ, ये आपने नोट कर लिया होगा। ये हमारे पास बनेगा upper sum F plus G comma P less than is equal to upper sum F comma P plus के upper sum G comma P. हमें प्रूव क्या करना है, हमें प्रूव करना है U F plus G comma P less than is equal to F P plus के यू जी पी। ये हमारे पास आ गया, हेंस द रिजल्ट। लीजिए जी, ये प्रूव हो गया हमारे पास थ्योरम, ठीक है। तो अब बात करते हैं riemann integral की, कि riemann integral क्या होता है, ठीक है। फिर उस पर बेस्ड जो क्वेश्चंस होंगे अपनी एक्सरसाइज की, वो क्वेश्चंस करेंगे हम कल नेक्स्ट क्लास के अंदर।
आपने लोअर सम अपर सम पढ़ लिया है, ठीक है जी। तो अब बात करते हैं हम riemann integral की। Riemann integral के अंदर हमारे पास जैसे लोअर सम है, अपर सम है, इसी प्रकार से लोअर इंटीग्रल है और अपर इंटीग्रल है, ठीक है जी। तो बात करते हैं लोअर इंटीग्रल की। लोअर इंटीग्रल हमारे पास उसको डिनोट करेंगे हम a b f of x d x, ठीक है जी। बात किसकी हो रही है, लोअर इंटीग्रल की, तो यहाँ पे लगा देंगे दिस, ठीक है जी। इसी प्रकार से हमारे पास अपर इंटीग्रल है, उसको डिनोट किससे करेंगे, a to b f x d x, upper की बात हो रही है तो यहाँ लगा देंगे दिस, ठीक है जी। और ये हमारे पास होता क्या है, लोअर इंटीग्रल के लिए काम करेंगे हम लोअर सम पे, ठीक है जी। लोअर सम पे काम करेंगे तो लोअर सम का निकालेंगे हम सुप्रीमम, ठीक है, supremum of L F P, ठीक है जी। जो पी है, P is partition of close interval A B. तो हमने क्या करना है, लोअर सम का निकाल देंगे जी सुप्रीमम, ठीक है, सुप्रीमम ऑफ लोअर सम, ये हमारे पास बन जाएगा लोअर इंटीग्रल, ठीक है जी। और अपर इंटीग्रल की बात करेंगे तो इसके लिए निकालेंगे हम infimum, infimum of upper integral, sorry upper sum, such that P is partition of close interval AB, ठीक है। ये हमारे पास होता है लोअर इंटीग्रल और अपर इंटीग्रल। लोअर इंटीग्रल डिनोट करते हैं इससे, ठीक है जी, नीचे लगा देते हैं ये बार, ठीक है, b f x d x. Upper integral denote करते हैं इससे, इस पे लगाते हैं बार ऊपर, ठीक है जी। लोअर इंटीग्रल के लिए बात करेंगे लोअर सम की, अपर इंटीग्रल के लिए बात करेंगे अपर सम की। लोअर सम है तो उसका निकालेंगे सुप्रीमम, अपर सम है तो उसका निकालेंगे इन्फिमम, ठीक है। अब बात करते हैं riemann integral की। Riemann integral के लिए ये दोनों के दोनों वैल्यू क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। ये हमारे पास प्यारे बच्चों riemann integral, ठीक है, ये दोनों वैल्यू क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। फॉर सिंपलिसिटी के लिए तो इन दोनों की जो कॉमन वैल्यू है, जो हमारे पास सिंपल इंटीग्रेशन है, वो भी हमारे पास क्या हो जाता है, ये तीनों दोनों वैल्यूज उसके इक्वल हो जाते हैं। B f d x is equal to a to b f x d x is equal to a b f d x, ठीक है, तो ये हमारे पास जो सिंपल इंटीग्रल है और इन दोनों कॉमन वैल्यू हमारे पास ये हो जाती है a to b lower integral, simple integral और ये हमारे पास अपर इंटीग्रल। ठीक है जी, ये तीनों वैल्यू हमारे पास इक्वल होती हैं और ये लोअर इंटीग्रल और अपर इंटीग्रल इक्वल होना चाहिए, तो हम कहेंगे कि वो हमारे पास क्या riemann integral है। ठीक है, और लोअर इंटीग्रल की बात करेंगे तो लोअर इंटीग्रल हमारे पास इसी डिनोट करते हैं, जो हम लोअर सम निकालेंगे उस लोअर सम का हम सुप्रीमम कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा लोअर इंटीग्रल। ठीक है जी, अपर इंटीग्रल निकालेंगे तो अपर सम का हम क्या कर देंगे, इन्फिमम कर देंगे। ठीक है जी, तो यहाँ पे हमारा जो एक्सरसाइज 1.1 है उसके लिए इंट्रोडक्शन पार्ट कंप्लीट हो गया। अब जो एक्सरसाइज 1.1 है उसके जो क्वेश्चन है वो करेंगे हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक वीडियो को एंजॉय करो, अच्छी लगे तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.